भावी और भेनों बीजेपी के लिए सबसे बड़ा देश और सबसे पहले ये मेरे देश वासी है आपको मैं याद दिलाना चाहता हूँ इराक में तुफान चल रहा था हमारे केरल से गई हुई करीब करीब पचास नर्से हमारी नर्सिंग का काम करने वाली बैने जो केरल से थी इसाई इंस्ट्यूटूटों में पढ़कर के बड़ी हुई थी आतंकवादियों ने उनके लिए संकट पैदा कर दिया विचर्च जाती हो लेकिन हमारे लिए वो तो सिर्फ मा भारत की बेटियां थी इसलिए आप खुश हो जाएंगे इन पचास जितनी हमारी नर्स बेनों को आतंकवादियों से बचा करके हम हिंदुस्तान वापिस ले आये थे हम रिलीजियन नहीं देखते है आप वो दिन भी याद करिए हमारे एक पादरी फादर एलेक्स प्रेम कुमार ये फादर एलेक्स प्रेम कुमार अफगानिस्तान गहे थे आतंकवादियों ने उनको किड्नेप कर लिया तालिबार वालों ने और जिस तरह वहां के हाला थे उनके परिवार ने भी आशा छोड़ दी थी कि ये हमारा फादर प्रेम कुमार वापिस आएगा के नहीं आएगा लेकिन हमने ठान लिया था रिलीजिन कोई भी हो हम पूरी ताकट लगा देंगे और हम कई महिनों के बाद फादर प्रेम कुमार को वापिस लाये थे बीजेपी सरकार ने उन्हें सुरक्षित वापस लाने का वादा उनके परिवार को किया था इसाई समाथ के धर्मगुरु मुझे मिलने आये थे मैंने उनको वादा किया था आज मुझे संतोस है कि वो काम भी हमने कर दिया ऐसे अनेक उदारण है जो नेशन फरस्ट और पीपल फरस्ट को लेकर बीजेपी के कमिट्मेंट को दर्शाते है साथियों मेगाले सही पूरे नौर्थ इसके विकास के लिए हमने पुरानी सोच और पुरानी एप्रोच को बदल दिया है कॉंग्रेस की सरकारों ने तो इस छेत्र को देश का आखरी हिस्सा मान लिया था जबकि बीजेपी नौर्थ इसको देश के विकास का ग्रोथ एंजिन मानती है कॉंग्रेस के लोगों को तो मेगाले की याद सिरफ चुनाव के दोरानी आती थी कॉंग्रेस और उसके जैसे दलों के लिए नौर्थ इस सिर्फ और सरफ एटी एम रहा है जैसे एटी एम से जाकर के पैसे निकालते हैं न ये दिल्ली में ऐसे लोग बैठे थे के नौर्थ इस से पैसे ही निकालते थे वो उनके लिए टी एम था आपके हक का पैसा ये लूट लेते थे जब कि बीजेपी नौर्थ इसके विकास के लिए इमामदारी से पाई पाई के इस्तेमाल पर विश्वास करती है आज केंद्र की बीजेपी सरकार गरीब के लिए किसान के लिए बेहनों के लिए जो भी पैसा भेचती है सीधे बैंक एकाउंट में भेचती है कोई बिचोलिया नहीं कोई एटी एम नहीं कोई लूट नहीं लेकिन साथियों आपको एक और बात समझनी चाहिए अनेक तरह के विकास कारियों के लिए केंद्र सरकार को राज्य सरकार के साथ काम करना पड़ता है पडोस में आसाम हो अरुनाचल हो त्रिपूरा हो जहां भी बीजेपी की सरकारे हैं वहां इंफ्रासक्टर भी कितना बहतरी काम सुरू हो गया है बीते नव वर्षों में नौर्थ इसके लिए बजेट में कई गुना बडोतरी केंद्र सरकार ने की है मेगाले को भी बहुत अधीक बजट मिला है लेकिन आज जब यहां लोगों की बाते सुनता हूँ तो बहुत दूख होता है लोग कहते हैं कि पैसा लगा ही नहीं ना सडके बनी ना स्कूल कॉलेज ना अस्पताल बने फिर वो पैसा गया कहां यहां का यूद कह रहा है कि यहां रोजगार के अवसरीनों ने खतम कर दिये है जो भरतियां होती है उनमें करप्सन है भाई भतीजावाद है भाई और भेनों इनी सब बातों को देखते हुए ही मेगाले ने तै किया है कि दिल्ली और शिलोंग दोनों जगा बीजेपी सरकार होनी चाहिए होनी चाहिए कि ने होनी चाहिए मेगाले के हक का पैसा मेगाले के विकास में लगे इसके लिए डबल इंजिन सरकार जरूरी है यहाँ बीजेपी सरकार जरूरी है मेगाले को आगे कैसे बढ़ाना है यह विजन और विश्वास बीजेपी के पास है हर अर्चन के बावजोद बीते नव वर्षों में अनेकों आदिवासी गाउं तक पहली बार बिजली पहुँची गाउं की सडके हो हाइवे हो एरपोर्ट हो रेल लाइन हो पानी हो हर काम के लिए पहले से कहीं अधिक पैसा दिली से भेजा जा रहा है गाउं की सडकों के लिए पैसे की कोई कमी नहीं है केंद्र सरकार ने इसके लिए रेकॉर्ड बज़ेट रखा है पिछले नव वर्षों में मेगाले में नेशनल हाइवे के निर्मान पर पांच हजार करोड रुपिये खर्च किये गए है पांच हजार करोड मेगाले के ग्यारा जिले आज नेशनल हाइवे से जुड़ चुके है केंदर सरकार मेगाले को आज पास के देशों से भी जुड़ना चाहती है कोशिच यही है कि अहां के किसानों फल सब्जी उगाने वालों को बड़े बाजार मिले जादा इनकम हो तुरा दालू नेशनल हाइवे के चौड़ी करन पर हम तेजी से काम कर रहे हैं इससे गारो हिल्स की असम और बंगला देश के ट्रेडिंग सेंटर से कनेक्टिविटी बहतर होगी मेगाले और म्यानमार के बिश्व की कनेक्टिविटी पर भी तेजी से काम चल रहा है इन वर्षों में मेगाले की हवाई कनेक्टिविटी भी मजबूत हुई है आज मेगाले के ट्राइबल गावों तक 4G इंटरनेट पहुंचाने के लिए भी सेंकडो टावर लगाए जा रहे हैं